Welcome है आप सभी का। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कुछ लेटेस्ट और ज़रूरी cryptocurrency news and updates के बारे में। शुरुआत करेंगे मार्केट के हाल से। मार्केट के हाल अगर आप देखोगे बिल्कुल यहाँ पर रेड मार्केट देखने को मिल रहा है और अभी तक कोई सिचुएशन मार्केट की यहाँ पे अच्छी नहीं दिख रही है। लेकिन हाँ, कल एक हम जो है ग्रीनरी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट में थोड़ी बहुत ग्रीनरी हमको कल देखने को मिल जाए, क्योंकि कल जो है ethereum Merge होने वाला है। ठीक है, ethereum खुद अभी बहुत डाउन चल रहा है अगर आप देखोगे, लेकिन कोशिश ethereum की चल रही है ग्रीन में आने की अगर आप देखोगे। और 1587 के जो लेवल्स हैं ethereum के चल रहे हैं। सुबह, कल सुबह जो है मॉर्निंग में ethereum Merge हो जाएगा। और ठीक है, तो देखते हैं रात रात में क्या मार्केट यहाँ से बाउंस करता है, क्या ethereum बाउंस करता है और क्या रहता है मॉर्निंग में जब मर्ज होगा ethereum का प्राइस। अगर आप देखोगे bitcoin 20,147 पे चल रहा है। bitcoin के लेवल अगर आप देखो 22,800 से 19,860 तक भी आए हैं। ठीक है, तो यही एक रीज़न आप देख रहे हो जो हमको देखने को मिल रहा है bitcoin के प्राइस में। और सीपीआई डेटा ने तो आपको पता है क्या कुछ हाल कर दिया मार्केट का। अगर आप देखोगे यहाँ पे Binance कॉइन भी 278 डॉलर पे चल रहा है। ठीक है, one percent, one point four percent already level नीचे है मार्केट के। एल यू एन सी चल रही है zero point triple zero twenty nine. Luna classic और लूना इस टाइम पे बिगेस्ट आप कहोगे अगर लूज़र्स की लिस्ट देखोगे तो यहाँ पे ये बिगेस्ट लूज़र हैं, मतलब लास्ट 24 आवर के काफ़ी ज़्यादा प्राइस लॉस हुआ है, मतलब कम हुआ है, गिरा है। और आपको पता है डू कॉन जो फाउंडर हैं, जो सीईओ हैं टेराफॉर्म लैब्स के, उनके खिलाफ जो है अरेस्ट वारंट निकल चुका है। तो एक नेगेटिव अपडेट है, ठीक है, टेरा कम्युनिटी के लिए। तो यही एक रीज़न है आप देख रहे हो। और रिस्की एसेट्स हैं, आपको पता है टेरा लूना और आ, लूना क्लासिक है ना। तो अगर आप सोलाना को देखोगे, सोलाना भी इस टाइम पे थर्टी थ्री डॉलर के अराउंड चल रही है। shiba inu की बात कर लें ट्वेल्व सिक्सटीन के लेवल चल रहे हैं। तो मार्केट अभी भी जो है एक अच्छी खासी रेड की सिचुएशन में है। ठीक है, हो सकता है थोड़ा सा नीचे आ जाए उन्नीस हज़ार डॉलर पे दिखा दे लेवल थोड़े से, लेकिन हाँ एक बाउंस बैक भी एक्सपेक्टेड है भैया, क्योंकि इतना बड़ा इवेंट है ethereum का। अगर मार्केट ग्रीन में नहीं आया तो ethereum Merge का कोई यहाँ पे बेनिफिट हमको देखने को मिलेगा नहीं, है ना। तो खैर जो मार्केट के अंदर जो भी होगा रात रात में ही होगा। ठीक है, पॉसिबिलिटीज़ हैं कि मार्केट ग्रीन में सुबह तक आ जाए या कल तक आ जाए ethereum Merge से पहले। ठीक है, क्योंकि बहुत ज़रूरी है ethereum Merge होने वाला है, तो अभी फ़िलहाल मार्केट की सिचुएशन। और एक कॉइन है जो ग्रीन में चल रहा है, एडीए कार्डेनो। वैसे हार्ड फोक आने वाला है 22 सितंबर को, उससे पहले जो है थोड़ा बहुत रैली ग्रीनरी जो है हमको एडीए के प्राइस में देखने को मिल रही है। तो शुरुआत करेंगे Sweat Economy से, नए कॉइन के बारे में बात करेंगे। नया कॉइन मार्केट में आ चुका है, मूव टू अर्न क्रिप्टो, और काफ़ी एक्सचेंजेस के ऊपर लिस्टिंग हो चुकी हैं और काफ़ी हो रही हैं और आगे भी होने वाली हैं। अभी प्राइस देखोगे तो सैंतीस परसेंट, थर्टी सेवन परसेंट ये ग्रीन में चल रहा है और थोड़ा सा डाउन आया, सेवन रुपी तक इसका प्राइस चला गया था। अगर आप देखोगे चार्ट देखोगे फोर रुपीज़ से नीचे लेवल थे और सात रुपये तक ये लेवल टच किए हैं इसने, ठीक है। अभी फाइव रुपीज़ पे चल रहा है ये, फाइव पॉइंट एटी एट पे चल रहा है और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन डॉलर पे। प्राइस आगे और भी बढ़ सकते हैं, ठीक है, लेकिन करेक्शन भी आ सकता है। और क्यों बढ़ सकते हैं आपको पता है, नई नई कॉइन है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट लग रहा है। कल को ये Binance के ऊपर भी लिस्ट हो सकता है, ठीक है। अपना ऑल टाइम हाई लगा लिया इसने आज, फिर चौदह सितंबर देखोगे तो सेवन रुपी ट्वेंटी सेवन, सात रुपये का हाई लगा लिया है इसने। और थर्टीन सितंबर की अगर आप बात करोगे तो कॉइन का प्राइस जो लॉन्च हुआ था वो वन रुपी से भी वैल्यू कम थी और नाइन हंड्रेड परसेंट ऊपर चला गया है। लॉन्चिंग जो प्राइस था वो काफ़ी कम था, ठीक है। ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने इसको सेल में बाय किया हुआ था, प्री सेल में जो भी पहले इसकी, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस इस टाइम पे दे रहा है Sweat Economy. तो लगातार इसकी बैक टू बैक लिस्टिंग हो रही है और अब हुआबी ग्लोबल ने भी अनाउंस कर दिया है लिस्टिंग का अपडेट यहाँ दे दिया है। New listing on Huobi Sweat Economy, deposit open है और ट्रेडिंग स्टार्ट सून। डेट नहीं है लेकिन हाँ ट्रेडिंग जल्दी स्टार्ट हो जाएगी और एक नई लिस्टिंग हुआबी के ऊपर भी होने वाली है। तो बैक टू बैक लिस्टिंग्स हो रही हैं, जब तक लिस्टिंग होती रहेंगी तो प्राइस में चांसेस हैं कि प्राइस इंक्रीज होते रहेंगे। नेक्स्ट अपडेट है lovely inu को लेके। आपको पता है lovely inu के प्राइस एकदम से जो है यहाँ पे सर्ज होना शुरू हो चुके हैं और 56% अभी भी ये ग्रीन में चल रहा है। अगर आप सेवन डे का देखोगे 39% है, लेकिन 24 घंटे से प्राइस जो है उछल रहे हैं। क्यों उछल रहे हैं, क्यों प्राइस बढ़ रहे हैं? अगर आप देखोगे इंडियन रुपीज़ में इसका प्राइस चल रहा है। आ, अगर हम डॉलर्स की बात कर लें आ, तो इसका प्राइस डॉलर्स सिक्स ज़ीरो के साथ यहाँ पे चल रहा है। फिफ्टीन के जो लेवल्स हैं वो डॉलर्स में है और फोर ज़ीरो के साथ ट्वेल्व की सीरीज़ है इंडियन रुपीज़ में। अब प्राइस तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे बढ़ रहा है, ठीक है, लेकिन अगर आप देखोगे इसका ऑल टाइम हाई इसने एक अगस्त को लगाया था जब इसकी लिस्टिंग्स होने वाली थी, लिस्टिंग की शुरुआत होने वाली थी, शुरू हो चुकी थी सोल जो टेन लिस्टिंग्स होने वाली थी, उसके बाद इस कॉइन में देखो किस तरह से डंप आया। एट्टी फाइव परसेंट जो है लवली डाउन गया वहाँ से, अभी भी एट्टी फाइव परसेंट डाउन है ये अपने ऑल टाइम हाई से जो इसने हाई लगाया था, ठीक है। और fifty five percent, fifty six percent green में चल रहा है। अब रीज़न क्या है ग्रीन में जाने का?
तो आगे इनके ऑफिशियल Twitter पेज पे, और अगर आप देखोगे यहाँ पे कुछ लिस्टिंग्स के अपडेट हमने आपको दिए थे, ठीक है। और यहाँ पे आ, तो बाय बैक हैं, जो लिस्टिंग्स हैं वो यहाँ पे इन डेट्स को होने वाली हैं, हो भी रही हैं बाय बैक्स और लिस्टिंग बैक टू बैक, ठीक है। ये जो अपडेट हमने आपको दिया था। लेकिन इसके अलावा अगर आप एक चीज़ देखोगे यहाँ पे एक अपडेट और है, और we on Lovely Inu finance team would like to sincerely apologise for the delay of listing on the date of September eight. तो सितंबर 8 को कहीं ना कहीं एक लिस्टिंग जो है यहाँ पे होने वाली थी और यहाँ पे डिले हुई वो लिस्टिंग, ठीक है। और our long time holder know that we might get delay some time but still the result is great and the best. एक लिस्टिंग यहाँ पे होने वाली थी 8 सितंबर को, वो यहाँ पे डिले हुई, जैसा कि आप इसके अंदर देखोगे यहाँ पे, ठीक है। 8 सितंबर की लिस्टिंग है और 7 सितंबर का बाय बैक है। तो 8 सितंबर की जो लिस्टिंग है वो नहीं हुई, थोड़ा सा डिले यहाँ पे हो गई। इसके अलावा यहाँ पे 22 सितंबर को फिर से लिस्टिंग होने वाली है, 6 अक्टूबर की फिर फिर से लिस्टिंग है। तो वो लिस्टिंग डिले हुई है और वो लिस्टिंग जो है अब होने वाली है। और लिस्टिंग अनाउंसमेंट अगर आप देखोगे वो टुमारो है, मतलब कल जो है एक लिस्टिंग का अनाउंसमेंट होने वाला lovely inu का। तो देखते हैं कौन सी एक्सचेंज के ऊपर लिस्टिंग होती है। कोई बड़ी एक्सचेंज शायद ही हमको देखने को मिले कि कोई बड़ी एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होगा, लेकिन हाँ अगर किसी छोटी एक्सचेंज पे भी लिस्ट होता है तो प्राइस देखो यहाँ से डंप भी जा सकते हैं। यहाँ से अब ये नहीं है कि लवली आपको सौ परसेंट, दो सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट इतना लेवल दिखा देगा, थोड़ा पॉसिबल नहीं है। एक लिस्टिंग का अपडेट है, वेट कीजिए, कल जो अपडेट होगा आपको टेलीग्राम पे सबसे पहले मिल जाएगा। ज्वाइन नहीं किया तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। नेक्स्ट अपडेट है ravencoin को लेकर। ravencoin काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है इस टाइम पे, अगर आप देखोगे यहाँ पे five point six forty four six four पे जो है यहाँ पे प्राइस चल रहा है इसका, पाँच रुपये सिक्सटी फोर पे आ चुका है और फाइव रुपये एट्टी तक ही इसका हाई लगा है अगर आप देखोगे। अभी थोड़ा सा नीचे आया है, लेकिन प्राइस पिछले 24 घंटे में भी चार रुपये से लेके फाइव रुपीज़ तक चले गए हैं। काफ़ी अच्छा पंप आ रहा है लगातार, 146% ये उछल चुका है लास्ट फोर्टीन डेज में। अब कल होने वाला है ethereum Merge, ठीक है, आपको पता है। और ethereum classic एक कॉइन और है ethereum classic, वो भी यहाँ पे बढ़ सकता है। ravencoin भी यहाँ पे बढ़ सकता है, ठीक है। रीज़न क्लियर है, जो माइनर्स हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं किसके ऊपर, ravencoin के ऊपर, ethereum classic के ऊपर। तो कहीं ना कहीं इनको ज़्यादा माइन किया जा रहा है। और कल से ethereum प्रूफ ऑफ स्टेक में चला जाएगा तो फिर यहाँ पे प्राइस और भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं। चांसेस हैं कि ravencoin और ethereum classic आपको अच्छा प्रॉफिट दे दें, बढ़ सकते हैं। थोड़ा आप नज़र फोकस रखें दोनों कॉइन के ऊपर। और अगर हम ethereum classic की बात कर लें, इसकी रैंक की बात कर लें, ये भी 18 नंबर पे आता है, टॉप 20 में आता है और ये भी 3% ग्रीन में चल रहा है। तो सिग्नल क्लियर है, ethereum Merge से पहले दोनों कॉइन्स का ग्रीन में आना कहीं ना कहीं ठीक है, थोड़ा सा फोकस रखें ethereum classic पे भी। और 37 डॉलर का इसका प्राइस आ चुका है। लास्ट 24 आवर में ये 2850 से लेके अगर आप देखोगे 3000 तक भी इसके लेवल गए हैं। अभी जो है 2942 का चल रहा है और इसका हाई जो है बारह हज़ार रुपये का है, काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो दोनों कॉइन्स पे थोड़ा फोकस करें। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है चाइना की तरफ। चाइना ने bitcoin को लेके, bitcoin माइनिंग को लेके पिछले साल ही बैन लगाना शुरू कर दिया था। 2021 में अप्रैल मई के अराउंड जो है काफ़ी ज़्यादा जो माइनिंग को बैन करने की न्यूज़ सेपरेट हुई चाइना की तरफ से। लेकिन China ranks among top 10 countries by crypto adoption despite bitcoin censorship. तो अभी अगर आप देखोगे चाइना जो है यहाँ पे despite an extensive crackdown and ban on crypto related services, China is now ranking in top 10 among the countries leading in adoption digital assets. जहाँ पे crypto, bitcoin, bitcoin माइनिंग इन सब चीज़ों को लेके बैन लगा, चाइना ने बैन किया, वहाँ पे अभी तक अगर आप देखो जो चाइना है टॉप 10 में आता है क्रिप्टो एडॉप्शन की अगर कंट्रीज़ की बात कर लें। ये एक नई रिपोर्ट सामने आई है और इस इस रिपोर्ट में अगर आप देखोगे चेन चेन एनालिसिस की तरफ से ये अपडेट है और यहाँ पे आ, इस रिपोर्ट के अंदर चाइना का नाम भी है टॉप टेन के अंदर, जो कंट्री एडॉप्शन के अंदर है crypto adoption. Vietnam, Philippines, Ukraine, India four number पे है अगर आप देखोगे, ठीक है। इसके अलावा United State, Pakistan, Brazil, Thailand, Russia और चाइना, चाइना भी इस लिस्ट में है, जबकि चाइना में सब कुछ जो है बैन कर रखा है चाइना ने bitcoin माइनिंग को, लेकिन कहीं ना कहीं चाइना भी इस लिस्ट के अंदर है क्रिप्टो एडॉप्शन के मामले में। अगर आप देखोगे China ranks among top ten countries by crypto adoption. Last and final update की बात करें तो वो है बिट ट्रू की तरफ से। बिट बिट ट्रू यहाँ पे नई लिस्टिंग करने वाला है, वो भी सिया कॉइन की। जी हाँ, काफ़ी टाइम के बाद सिया कॉइन की जो है एक लिस्टिंग यहाँ पे हमको देखने को मिल रही है और Sia coin is coming to Bitrue spot trading deposit open now and USDT pair. ठीक है, तो ट्रेडिंग भी शुरू हो चुकी है और एक नई लिस्टिंग हो चुकी है सिया कॉइन की, कहाँ पे, बिट ट्रू के ऊपर। तो यही कुछ cryptocurrency news and updates थी। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अपनी जो रिसर्च है वो ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।